तेरे दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Short Study Channel आईए शुरू करते हैं हिमाचल जी के डेली रोज 10 पार्ट 10 Q1. हिमाचल प्रदेश की किस पहाड़ी रियासत को लौड डलहजी ने लेपसे की निती के द्वारा अंग्रेजी समझारज्य में मिलाया था अंसर रहेगा बगहाट रियासत Q2. पोर्ण राज्य प्राप्ति के बाद हिमाचल प्रदेश विधान सभा के अध्यक्स कौन थे? अंसर रहेगा देशराज महाजन Q3. हाथिधार और धोलाधार के बीच चंबा की कौन सी तहसिल स्तित है? अंसर रहेगा भटियात तहसिल Q4. पलियंडरी इन हिमालयास पुष्टक किसने लिखी? अंसर रहेगा वाईयस परमारने Q5. भूरी सिंग संग्राल्य चंबा में सबसे मुख्य वस्तु क्या है? अंसर रहेगा पार्षियन, पंजाबी और टांकरी भाषा के दस्तावेच Q6. बांदली वन्यजीब अभ्यरन किस जिले में है? अंसर रहेगा मंडी जिले में यहाँ अभ्यरन 41 वर किलोमेटर है, इसकी स्थापना 1962 में हुई इसके अलावा नागरू, शिकारी देवी वन्यजीब अभ्यरन इसी जिले में है Q7. चंबा राज परिवार में सरप्रथम सिंग उपाद्धी का परियोग किस ने किया था? अंसर रहेगा गनेश वर्मने Q8. हिमचल प्रदेश में 1986 में गठित परशाशनिक ट्रिब्यूनल के प्रथम अध्यक्स कौन थे? Q9. आथारा सो बीस में कुलू की यात्रा बीलियम मूर क्राफ्ट ने किस राजा के समय की थी? अंसर रहेगा राजा अजीद सिंग के समय Q9. परवास पर आने वारे मूर क्राफ्ट पहले येरोपीय व्यक्ति थे Q10. हिमचल प्रदेश में कितनी सक्ति पीठ है? अंसर रहेगा 4. प्यारे दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? लाइक या डिसलाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाएं न्यू वीडियो जल्दी लेके आऊंगा तब तक के लिए जै हिमचल जै भारत